नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस PW के अमेजिंग से प्लेटफॉर्म पे, और हम फिर से हाजिर हैं इस UDGAM Series के ही सीक्वेंस में सेम statistical thermodynamics का ही लेक्चर नंबर टू लेके, राइट ना। तो लेक्चर नंबर टू जो आज की क्लास में अपन डिस्कस करेंगे, इसमें जो जो टॉपिक्स अपन पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे, वो कहीं ना कहीं सारी बातें समझ के, जान के हम प्रीवियस ईयर सवालों में अप्लाई करेंगे। इससे पहले भी हमने पहला lecture that is regarding this statistical thermodynamics already discuss किया है। उसमें अपन ने कुछ कुछ बेसिक बातें डिस्कस करी थी, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेस भी देखे थे उसमें, और उसमें हमने कहीं ना कहीं सवाल भी किए थे जो तुम्हारे कहीं ना कहीं previous year exam that is regarding CSIR NET में पूछे गए हैं। तो सेम इसी प्रकार से आज के सेशन में भी हम कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें बोलने वाले हैं। उन सारी बातों को हम कहीं ना कहीं सीख के प्रीवियस ईयर सवालों में अप्लाई भी करने वाले हैं, राइट गाइस। तो आइए बिना किसी देरी के मैं शुरुआत करता हूं इस अमेजिंग से सेशन की। तो कहीं ना कहीं आज का पूरा सेशन किस प्रकार से चलने वाला है, जरा एक बार हल्का सा ओवरव्यू देख लेते हैं। तो आज के सेशन में अपन सबसे पहले तो पार्टीशन फंक्शन और उसकी फीचर्स की बात करेंगे, राइट गाइस। पिछली क्लास में जो अपन ने लास्ट क्लास statistical thermodynamics की करी थी, उसमें अपन ने बेसिक स्टैटिस्टिक्स के फॉर्मूलेज देखे थे, राइट ना, और उस पर अपन ने कहीं ना कहीं सवाल भी किए थे। आज की क्लास में उसी स्टोरी से थोड़ा सा आगे अपन डिस्कशन को बढ़ाएंगे, that is regarding partition function. ये पार्टीशन फंक्शन क्या होता है इसको जानेंगे और इसकी फीचर्स को जानेंगे। क्यों जानेंगे? क्योंकि इस सारी बातों को कहीं ना कहीं अपन सवालों में देख पाएंगे। प्रीवियस ईयर में जो सवाल पूछे गए हैं वो कहीं ना कहीं इन सारी बातों से ही रिलेट करेंगे, या यूं कह ले इन सारी बातों से मिलते जुलते सवाल पूछे गए हैं। That's why we need to study all these topics, है ना। तो सबसे पहले अपन पार्टीशन फंक्शन देखेंगे, फिर उसका फीचर देखेंगे। अगेन जो पार्टीशन फंक्शन है उसका रिलेशन देखेंगे किसके साथ, विद थर्मोडायनामिक एंटिटी के साथ। Very very important, right guys. Again partition function जो अपन जानेंगे उसका रिलेशन देखेंगे वेरियस मोशन के साथ। फॉर एग्जांपल जब अपन इसको ट्रांसलेशनल मोशन के रिस्पेक्ट में लिखेंगे तो इसको कहेंगे अपन ट्रांसलेशनल पार्टीशन फंक्शन। Then इसी को अपन कहेंगे वाइब्रेशनल पार्टीशन फंक्शन। इसी में अपन देखेंगे रोटेशनल पार्टीशन फंक्शन। हालांकि ये तीन ही इंपॉर्टेंट है, एक और होता है that is known as electronic partition function, ठीक है। तो ये चारों पार्टीशन फंक्शन देखेंगे। अगेन जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो भी बातें अपन पढ़ेंगे, जो भी बातें अपन जानेंगे, जो भी बातें अपन सीखेंगे, इन सारी बातों को उठा के प्रीवियस ईयर में अप्लाई करेंगे, राइट गाइस। तो कुछ इस प्रकार से अपना आज का पूरा सेशन होने वाला है, राइट गाइस। आइए मैं शुरू करता हूं सबसे पहला discussion that is regarding partition function and its feature, right. तो गाइस ये पार्टीशन फंक्शन क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? एक तो जैसी मैंने पहला हेडिंग बोला पार्टीशन फंक्शन, है ना, इसके नीचे जितने भी हेडिंग्स आप देख पा रहे हो सब में पार्टीशन फंक्शन लिखा हुआ है। दैट मींस इस पार्टीशन फंक्शन से ही अगली सारी बातें बोली जाएंगी। तो इस पार्टीशन फंक्शन का मतलब क्या है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इससे सवाल कैसे आते हैं, इसके फीचर्स क्या हैं, वो सारी बातें हम सबसे पहले जानेंगे। और क्योंकि उसको जानते ही अपन को इतना आइडिया मिल जाएगा कि हाँ उससे ये अगले दो हेडिंग्स कैसे कनेक्ट है, इसका भी अपन को कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, राइट। तो सबसे पहले हम जानना शुरू करते हैं ये पार्टीशन फंक्शन क्या होता है। अगेन इसके कुछ फीचर्स हैं, उस फीचर्स को भी जानते हैं। तो सबसे पहले अपन हेडिंग डालेंगे पार्टीशन फंक्शन। पार्टीशन फंक्शन, इस पार्टीशन फंक्शन को कुछ अपन इस प्रकार से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, राइट ना, ध्यान सुनना। लेट सपोज इसमें पहला वर्ड क्या है, पार्टीशन, मतलब ये कहीं ना कहीं पार्ट्स से डील कर रहा है। मतलब लेट सपोज अगर मैं आपसे कहता हूं कि मान लो मेरे पास ये कुछ एनर्जी लेवल्स है, राइट। अब इस एनर्जी लेवल्स में मान लो हमने कहा कि मेरे पास यहाँ पे जीरो है, ये ये फर्स्ट लेवल है, ये सेकंड लेवल है, ये थर्ड लेवल है, एंड सो ऑन सो ऑन, बहुत सारे एनर्जी लेवल्स हैं। तो लेट सपोज इन सारे एनर्जी लेवल्स में मुझे टोटल नंबर, मान लो मेरे पास दस मॉलिक्यूल है, मुझे डिस्ट्रीब्यूट करने हैं इनको, मुझे डिस्ट्रीब्यूट करने। तो अगर मैं आपसे कहता हूं कि ये मेरे पास कुछ लेवल्स हैं, इनमें मुझे दस मॉलिक्यूल्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो इसको मैं डिस्ट्रीब्यूट कैसे कर सकता हूं? सर ऑब्वियसली आपने ये दस मॉलिक्यूल को डिस्ट्रीब्यूट करना है तो मान लो आपने ना यार तीन को यहां रख दिया, दो को यहां रख दिया, ठीक है, तो दो और तीन पांच हो गए, दस थे, पांच को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, फिर से पांच बचे, तो मान लो आपने तीन फिर से यहां रख दिए, दो यहां रख दिए, मान लो कुछ इस प्रकार से आपने डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया, है ना। अब ये मैंने कैसे किया हमें नहीं पता, हमने कहा मान के, है ना, हमने कहा कि तीन यहां पे होंगे, दो यहां पे होंगे, तीन यहां पे होंगे, फिर से दो होंगे। ऐसा भी हो सकता है कि नीचे चार हो सकते हैं, नीचे पांच हो सकते हैं, कितने मर्जी हो सकते हैं, बट अपन कहीं ना कहीं इस पूरी चीज से इस पार्टीशन फंक्शन का मतलब समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैंने कहा ठीक है यार, मेरे पास ये कुछ लेवल्स हैं, इसमें मैंने मॉलिक्यूल्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ठीक है, बहुत बढ़िया। सवाल अगला ये है कि ठीक है मॉलिक्यूल कुछ इस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो मुझे ये बताओ कि जो ग्राउंड लेवल है उसमें कितने मॉलिक्यूल हैं? तो कहीं ना कहीं तुम ये बात बोलोगे कि सर जो दस मॉलिक्यूल थे ना टोटल, उस दस में से ग्राउंड पे कितने हैं? सर तीन है। अगेन उस दस में से पहले लेवल पे कितने हैं? सर दो हैं। उस दस में से तीसरे पे कितने हैं, या यूं कह ले दूसरे पे कितने, तीन हैं। एंड अगेन उस दस में से तीसरे लेवल पे कितने हैं? दो हैं। तो कहीं ना कहीं इस पूरी बात से मैंने एक जो चीज समझी वो ये है कि अगर दस मॉलिक्यूल है मेरे पास, तो इस दस मॉलिक्यूल का किस प्रकार से डिवीजन है।
इस 10 मॉलिक्यूल का किस प्रकार से पार्ट है, है ना, किस प्रकार से ये बांटे गए हैं। दैट मीन्स 0 पे कितने 3 हैं, पहले पे कितने 2 हैं, फिर दूसरे पे कितने 3 हैं, फिर 2 हैं। तो इन सारे मॉलिक्यूल्स को जो अपन ने पार्ट्स करके बांटे हैं, इन सब का ही इंफॉर्मेशन जो बताता है उसी को कहते हैं partition function. That means partition function is a function that tells about the distribution of the molecules among each energy levels, right? हल्का सा आपको आइडिया मिला होगा पार्टीशन फंक्शन क्या है, है ना। इसको अपन अभी थोड़ा सा और समझेंगे। तो यहां पे इस पार्टीशन फंक्शन को समझने से पहले आपको एक हल्का सा कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए, that is what regarding the probability. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने बोली, क्योंकि मैंने बोला ना अगर 10 मॉलिक्यूल हैं तो 10 में से हमें नहीं पता भैया ग्राउंड पे 3 होंगे, 4 होंगे, 5 होंगे या 10 से 10 के 10 ही होंगे, हमें नहीं पता। तो हमें नहीं पता तो हम तो संभावनाएं देख रहे हैं, प्रोबेबिलिटी देख रहे हैं। तो इसीलिए प्रोबेबिलिटी वर्ड मैंने इंट्रोड्यूस किया। तो प्रोबेबिलिटी होता क्या है सर? पॉसिबिलिटी, दैट मीन्स संभावना। इस पूरी स्टोरी से अगर मैं जैसी एक वर्ड लिखता हूं ना प्रोबेबिलिटी, तो आपको इतना तो समझ आता है कि सर प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है कि चांसेस, है ना। अब ये प्रोबेबिलिटी लिखा कैसे जाता है? That is what number of outcomes upon में टोटल आउटकम्स। पक्की बात है, नंबर ऑफ आउटकम्स अपॉन में टोटल आउटकम्स। तो यहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी का मतलब है, प्रोबेबिलिटी का मतलब यही है कि सर अगर आप यहाँ पे प्रोबेबिलिटी का मतलब देखते हो तो प्रोबेबिलिटी क्या है तेरे पास, दैट इज व्हाट, अगर मेरे पास लेट सपोज मैं ग्राउंड लेवल का प्रोबेबिलिटी देखना चाहता हूँ कि ग्राउंड लेवल पे कितने होंगे, पी नॉट, पी नॉट मतलब ग्राउंड लेवल। तो सर हाँ हमें पता है टोटल तो 10 है। अब आप जब भी प्रोबेबिलिटी ग्राउंड स्टेट का पूछ रहे हो तो इससे हम ये जान रहे हैं, ये समझ रहे हैं कि आप ये जानना चाहते हो कि ग्राउंड में कितने हैं आउट ऑफ टोटल, राइट। तो अगर इसके अकॉर्डिंग देखोगे तो ग्राउंड में 3 है आउट ऑफ टोटल, पक्की बात है, पक्की बात है जी। अगेन अगर मैं कहता हूं पहला P1, तो P1 पे कितने सर टोटल 10 है, P1 पे कितने 2, बहुत बढ़िया। ऐसा 2 होने की पॉसिबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी है, हमें नहीं पता, है ना। तो हमने कहा ठीक है सर पी नॉट में इसके अकॉर्डिंग, इस डिस्ट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग इसमें 3 होंगे आउट ऑफ 10, इसमें कितने होंगे 2 आउट ऑफ 10। अगेन ऐसे ही अगर तू इस पे देखेगा P2 पे, तो इस पे कितने हैं जी सर 3 है आउट ऑफ 10। अगेन अगर तू P4 पे देखेगा, ध्यान से सुनना गाइज, इंपॉर्टेंट है, हर एक बात पे सवाल है, ठीक है, इसके बाद सवाल दिखाऊंगा। P3, अगर मैं P3 की बात करता हूं तो P3 पे कितना है सर 2 आउट ऑफ टोटल टेन। तो कुछ इस प्रकार से अपन कहीं ना कहीं प्रोबेबिलिटीज को डिफाइन कर सकते हैं कि हाँ अगर दस है, टोटल दस है, तो ग्राउंड पे कितने हो सकते हैं, कितने होने की प्रोबेबिलिटी है, दैट इज व्हाट तीन या थ्री बाय टेन, है ना, या टू बाय टेन या थ्री बाय टेन या टू बाय टेन। ये कहीं ना कहीं हर एक लेवल के कॉरेस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी है मॉलिक्यूल्स के पाए जाने की। अगेन अगर सर यही प्रोबेबिलिटी है तो लेट सपोज आपने कहा जीरो वन टू थ्री, चार लेवल हैं, जीरो वन टू थ्री, चार लेवल है, तो इन चारों में आपने दस मॉलिक्यूल को डिस्ट्रीब्यूट किया और हर एक लेवल का प्रोबेबिलिटी ये आया। लेट सपोज, लेट सपोज अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे ये बताओ टोटल प्रोबेबिलिटी कितना हुआ, तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। टोटल प्रोबेबिलिटी का मतलब कि सर जितनी भी प्रोबेबिलिटीज हैं, मतलब ग्राउंड की, फर्स्ट सेकंड थर्ड की, जितने भी जितने भी लेवल्स हैं उसमें जितनी भी प्रोबेबिलिटीज हैं, तो टोटल प्रोबेबिलिटी का मतलब ऐड करना। ऐड मतलब मैंने उसको कैसे किससे रिप्रेजेंट किया, समेशन से। समेशन का मतलब होता है एडिशन। तो टोटल प्रोबेबिलिटी ऑफ कोई भी आईथ लेवल, हमें नहीं पता, यहां पे जैसे चार है ना, तो ऐसे कितने हो सकते हैं, तो अपन ने आईथ लेवल बोल दिया। तो टोटल प्रोबेबिलिटी जब भी मैं निकालता हूं ना तो वो किसके बराबर होता है, वन के बराबर। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्यों, सवाल दिखाऊंगा, फिलहाल के लिए इस चीज को समझते हैं। मैंने क्या बोला, जब भी टोटल प्रोबेबिलिटी की बात आएगी that is summation of P I, that should be equal to one. Why total probability one है, कैसे, है ना, तो आजा, क्योंकि अपन ने यहां पे चार एनर्जी लेवल लिए थे, है ना, चारों को ऐड कर दें तो टोटल आ जाएगा। ऐड करो जी, P naught plus P one plus P two plus P three, इसका कितना आ जाएगा जी, three by ten plus two by ten plus three by ten plus two by ten. नीचे कितना है जी, टेन, एलसीएम टेन ही रहेगा, ऊपर ऐड करोगे तो छः और चार दस, तो टेन अपॉन में टेन, आंसर विल बी वन। तो कहीं ना कहीं सर इस एग्जाम्पल से अगर आप समझो तो इस एग्जाम्पल से अगर टोटल प्रोबेबिलिटी भी निकालोगे तब भी वन आएगा। तो कहने का मतलब ये हमेशा जब भी टोटल प्रोबेबिलिटी मेंशन हो तो वो कहीं ना कहीं किसके बराबर दी जाती है, वन के बराबर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये इंपॉर्टेंट है और इससे सवाल कैसे आते हैं, आइए मैं इस बात को पहले तो थोड़ा सा समझा दूं। लेट सपोज अगर मैं आपसे कहता हूं P naught plus P three या P one plus P two plus P three is equals to one, let suppose, है ना, ऐसे तुम बहुत सारे ले सकते हो, P four and so on so on, ये सबका सम किसके बराबर होगा, वन के बराबर। लेट सपोज अगर मैं आपको पहले जीरो वन टू इसका प्रोबेबिलिटी दे दूं और बाकियों का पूछूं तो आप क्या करोगे? तो सर सिंपल है, आप जितने का भी दे रहे हो उसको मैं ऐड करके एक में से घटा दूंगा। अबे बची हुई चीज तो वो रिमेनिंग का ही प्रोबेबिलिटी आएगा ना। लेट सपोज अगर मुझे इतने का पता है तो मैं इस चीज को उधर ले जाऊंगा और एक से घटा दूंगा।
और एक से घटा के जो आंसर आएगा that is what the remaining probability, right guys. तो आइए इस पूरी बात पे सवाल कैसे आता है मैं आपको सवाल दिखाता हूं। सवाल पूछा गया है इससे, that is this is the question जो नेट एग्जाम में पूछा गया है, 2014 दिसंबर का ये सवाल है। एक बार मैं सवाल पढ़ता हूं। सवाल क्या है? The probability of an oscillator, ठीक है, the probability of an oscillator of three energy level, है ना। तो यहाँ पे उसने कहीं ना कहीं प्रोबेबिलिटी की बात करी है जिसमें तीन लेवल हैं, बहुत बढ़िया, जीरो वन टू, ठीक है। Again it's found to be probability of three level was found to be, इसका कितना है जी, पी नॉट वैल्यू दे रखा है zero point six three three, P one value दे रखा है zero point two three three, P two value दे रखा है zero point zero eight six. पक्की बात है, राइट गाइस। अब वो हमसे क्या चाहता है, the probability of finding the oscillator in the energy level n greater than equal to three, मतलब जीरो वन टू इसकी तो दे ही रहा है। अब वो हमसे चाहता है जब थ्री हो फोर हो, मतलब कि इससे ज्यादा वाले हो, इस तीन या तीन से ज्यादा वाले का प्रोबेबिलिटी बताओ। तो बहुत सिंपल है सर, अगर आप इनका प्रोबेबिलिटी निकालना चाहते हो तो हमें पता है कि जितने भी लेवल्स होंगे उनके प्रोबेबिलिटी का सम वन के बराबर होगा। तो इसको मैं और ढंग से ऐसा लिख सकता हूं, P two plus P n greater than equal to three equal to one, मतलब P naught P one P two और जितने भी हैं, या तो थ्री होगा फोर होगा फाइव होगा, सबका सम वन के बराबर है। अब सवाल में दे क्या रखा है सर, सवाल में ये वैल्यूज गिवन है अपन को, that is zero point six three three, zero point two three three, zero point zero eight six, plus में ये वैल्यू नहीं पता जो कि निकालनी है, that should be equal to one. P of n greater than equal to three becomes one minus, इस पूरी चीज को ऐड करके उस साइड ले आओ, ये बनेगा जी zero point six three three, zero point two three three plus zero point zero eight six. अब इसको सॉल्व करोगे तो you got your answer is equals to zero point zero four eight, right guys. तो ये एक सवाल था जो कहीं ना कहीं किस कॉन्सेप्ट के आधार पे हो रहा था कि टोटल प्रोबेबिलिटी, है ना, तो दूसरे कलर से लिख देते हैं, total probability summation of P I that should be equal to one, right guys. तो ये चार नंबर का सवाल था, ठीक है, जो कहीं ना कहीं अपन ने पहले ही जो कॉन्सेप्ट जाना है, पहला ही जो अपन ने एक तरीके से बात बोली, that is total probability should be equal to one, उसी बात से ये पूरा सवाल बनता है, ठीक है जी।
तो कहीं ना कहीं इस पूरे सेशन में मैं जो भी बातें बोलूँगा गाइस, वो सारी बातें, वो सारी चीज़ें मैं सवालों में एज इट इज़ दिखाऊंगा, ठीक है। तो आपको सारी बातें ध्यान से सुननी है, क्योंकि जैसे ही मैं बोलना बंद करूंगा मैं सवाल दिखाऊंगा, ठीक है। आइए मैं आगे चलता हूं। तो कहीं ना कहीं अपनी जो कहानी चल रही थी वो सर रिगार्डिंग पार्टीशन फंक्शन थी, ठीक है। तो आपने पार्टीशन फंक्शन को थोड़ा सा तो समझा दिया कि ऐसे फंक्शंस जो कहीं ना कहीं लेवल्स का या लेवल्स में कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं, उनका क्या क्या प्रोबेबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है, उस चीज को दर्शाते हैं। इसीलिए इसका नंबर, नाम भी है पार्टीशन फंक्शन, है ना। अगेन यहाँ पे पहली चीज तो अपन ने कहा सर पार्टीशन फंक्शन को समझने के लिए आपने इस प्रोबेबिलिटी को इंट्रोड्यूस किया। तो प्रोबेबिलिटी का मतलब होता है कि अगर मैं P naught, P one, P two, P three इन सारे का सम कर दूं तो ये हमेशा वन के बराबर होगा, ठीक है। अगेन इस प्रोबेबिलिटी को अगर मुझे रिप्रेजेंट करना है तो इस प्रोबेबिलिटी को जो एनर्जी लेवल्स के लिए दिया गया बाय बोल्ट्जमैन, तो ऐसा लिख लो, द बोल्ट्जमैन रिलेट्स या गेव a probability relation as। तो बोल्ट्जमैन ने ये तो अपन ने जनरल बेसिक मैथ से समझा है, that is number of outcomes upon total outcomes. अगर मुझे इस पूरी प्रोबेबिलिटी को एनर्जी लेवल्स के रिस्पेक्ट में समझना हो तो उस बात को समझाने के लिए बोल्ट्जमैन ने एक एक्सप्रेशन दिया, और इस बोल्ट्जमैन के अकॉर्डिंग जो भी प्रोबेबिलिटी था that is directly proportional to E to the power, उस अगर मैं आईएथ का प्रोबेबिलिटी देख रहा हूं तो उस आईएथ लेवल की एनर्जी अपॉन में KBT, that is what the probability relation. मतलब किसी भी मॉलिक्यूल का किसी भी लेवल पे पाए जाने का प्रोबेबिलिटी किस बात पे डिपेंड करता है, एनर्जी या टेम्परेचर। अबे पी क्या है, प्रोबेबिलिटी। तो ये प्रोबेबिलिटी मतलब किसी भी लेवल पे मॉलिक्यूल होंगे तो वो कितने होंगे, इस बात को कहीं ना कहीं अपन ने दो फैक्टर से रिलेट किया, एक तो एनर्जी उस लेवल का और दूसरा टेम्परेचर, राइट। अगेन इसी बात को अगर मैं आगे एक्सटेंड कर दूं तो ये तो था सर पीआई का, राइट, कोई आईएथ लेवल का। अगेन इस चीज को अगर ओपन करते हैं तो ये बनता है जी पीआई इज इक्वल्स टू, या अगर मैं पूरा एक्सप्रेशन लिखता हूं इसको तो पीआई लिखा जाता है E to the power E I upon K B T, right. इसको और ढंग से लिखना चाहते हो तो आप ऐसे लिख लो, N I upon N is equals to E to the power E I upon K B T upon में summation of E to the power E I upon में के बी टी। अब आप कहोगे कि सर ये वाला जो आपने एक्सप्रेशन लिखा है ये कैसे आ गया, और दूसरा इसका मतलब क्या है, और तीसरा इस पे सवाल कैसे आते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये समझाता हूं कि ये पूरा एक्सप्रेशन आया कहां से, अगेन इसका मतलब क्या है, राइट। तो आइए लेट सपोज, लेट सपोज अगर मैं आपसे कहता हूं कुछ एनर्जी लेवल है, क्योंकि अपन को कहीं ना कहीं एनर्जी लेवल्स का ही डिस्ट्रीब्यूशन देखना है, क्योंकि स्टैटिस्टिकल का मतलब ही यही होता है कि मॉलिक्यूल किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूटेड है एनर्जी लेवल्स में। तो लेट सपोज मैंने कहीं ना कहीं कुछ एनर्जी लेवल्स बनाए। अब मुझे यह पता है कि अगर सर 10 मॉलिक्यूल है ना, तो 10 में से प्रोबेबिलिटी देखने का मतलब यह है कि सर 10 में से इसमें कितने हैं, इसमें कितने, इसमें कितने, इसमें कितने हैं, that simple. Again again sir let suppose अगर आप इस बोल्ट्जमैन के अकॉर्डिंग की बात करते हो तो लेट सपोज जब आप पी नॉट कहोगे तो इसके अकॉर्डिंग क्या है सर, पी नॉट मतलब ग्राउंड स्टेट का प्रोबेबिलिटी किस बात पे डिपेंड करता है, ई नॉट बाय के बी टी, पक्की बात है। अब जैसे मैंने पी आई, पी आई का बोला that should be directly proportional to e to the power E I. Similarly अगर मैं पी नॉट की बात करता हूं that should be directly proportional to e to the power minus E naught by K B T. ऐसी पी वन, जो पी वन का प्रोबेबिलिटी है वो डायरेक्टली होगा e to the power E one by K B T. जो पी टू होगा वो डायरेक्टली होगा e to the power E two by K B T. जो पी थ्री होगा डायरेक्टली होगा e to the power E three by K B T and so on so on. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि सर जब भी आप किसी भी लेवल का प्रोबेबिलिटी बोलोगे तो वो कहीं ना कहीं उस लेवल की एनर्जी और उसका कितना टेम्परेचर है इस बात पे डिपेंड करता है। अगेन अगेन अगर मैं इन सबको जोड़ दूं, अगर मैं इन सबको जोड़ दूं, क्योंकि लेट सपोज ये 10 मॉलिक्यूल है, ये 10 मॉलिक्यूल है, मान ले मैंने यहां पे 4 बना दिए, यहां पे 2 बना दिए, यहां पे 2 बना दिए, यहां पे 2 बना दिए, है ना। लेट सपोज कुछ इस प्रकार से मैंने डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया। तो अगर अब मैं आपसे कहता हूं बताओ टोटल नंबर कितने हैं, तो आप क्या बोलोगे? तो सर सिंपल सी बात है, अगर आप सिंपल बोलोगे पी नॉट, तो पी नॉट क्या है, दैट इज दिस 3 अपॉन में एन, दैट इज टोटल 10 है, प्लस पी वन कितना है, पी वन है जी two by ten, P two कितना है जी two by ten, P three कितना है जी टू बाई टेन। तो ओवरऑल कहने का दूसरा मतलब ये है कि जब भी मैं तुझे टोटल प्रोबेबिलिटी की बात कहता हूं, टोटल प्रोबेबिलिटी की, तो इन सबको ऐड करोगे तो वो कहीं ना कहीं टोटल प्रोबेबिलिटी के बराबर ही आएगा। अब सवाल अगला ये है कि सर क्योंकि प्रोबेबिलिटी ग्राउंड में पाने का कितना है जी, e to the power minus E naught by K B T, तो ये ग्राउंड में मॉलिक्यूल कितना है इस बात से पता चलेगा, पहले पे कितना है इस बात से पता चलेगा, दूसरे पे कितना है इस बात से पता चलेगा, तीसरे पे कितना है इस बात से पता लगेगा। तो लेट सपोज अगर मैं इन सबको ऐड कर दूं तो क्या उससे मुझे टोटल नंबर का पता लग जाएगा? कहने का मतलब ये है कि सर हां, अगर 2 2 2 एंड 4 सबको ऐड कर दोगे तो ये टोटल नंबर ही तो दे देंगे। विच मींस, विच मींस अब ध्यान से सुनना, अगर मैं आपसे कहता हूं बताओ मुझे इस सारे एनर्जी लेवल्स में टोटल कितने प्रकार से मॉलिक्यूल डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, तो ग्राउंड पे इतने हैं, फिर इतने हैं, फिर इतने हैं, फिर इतने हैं, that means E to the power E naught by K B T plus e to the power E one by K B T plus e to the power E two by K B T plus so on so on. और इसी बात को, क्योंकि ये सारी बात ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ग्राउंड का प्रोबेबिलिटी, ये पहले का प्रोबेबिलिटी, ये सेकंड का प्रोबेबिलिटी, तो यही प्रोबेबिलिटी का दूसरा मतलब ये है कि ग्राउंड पे कितने हैं, टोटल में से ग्राउंड पे कितने पार्ट हैं उसके, राइट ना। और इसी फंक्शन को कहा जाता है Q, and Q is known as partition function. क्यों? क्योंकि ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन कहीं ना कहीं अपन को डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बता रही है कि वो सारे मॉलिक्यूल किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो लेट सपोज सर अगर आप क्यू की बात करते हो तो क्यू क्या है, टोटल का एडिशन, है ना, जितने भी डिस्ट्रीब्यूशन हो रहे हैं उन सबका ऐड कर दोगे तो वही कहीं ना कहीं तेरा टोटल पार्टीशन फंक्शन है, या यूं कह ले कि जितने मॉलिक्यूल डिस्ट्रीब्यूटेड है उस सबका पार्टीशन फंक्शन, कि वो किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब इसी चीज को इस बात से रिलेट कैसे किया जाए, तो अपन जानते हैं कि सर अगर आप आईएथ की प्रोबेबिलिटी जानोगे तो दैट शुड बी कि आईएथ पे कितने हैं आउट ऑफ टोटल, पक्की बात है। अब आईएथ पे कितने हैं तो लेट सपोज सर अगर आईएथ पे देखना है तो इसके अकॉर्डिंग किस बात पे डिपेंड करता है, उसका एनर्जी क्या है अपॉन में केबीटी अपॉन टोटल, एन क्या है टोटल नंबर, तो टोटल किस बात पे डिपेंड करता है, सबका summation, that means summation of e to the power E I upon में KBT. I hope so guys ये सारी बातें आपको क्लियर हुई होंगी, और इसीलिए कहीं ना कहीं इस बात को तू इससे कंपेयर करके देख, ये क्या है सर, ये प्रोबेबिलिटी है किसी लेवल पे होने का, और ये भी तो वही चीज रिप्रेजेंट कर रहा है। एन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, स्मॉल एन, कि आउट ऑफ टोटल कितने हैं, तो ये भी यही रिप्रेजेंट कर रहा है आउट ऑफ टोटल उस आईएथ लेवल पे कितने हैं, right guys. So that is the meaning of probability. और उसी प्रोबेबिलिटी से कहीं ना कहीं अपन एक नया फंक्शन इंट्रोड्यूस करते हैं, और इसी फंक्शन को कहा जाता है जी क्यू। क्यू क्या है, summation of e to the power E I by K B T. तो ये तो हल्की सी स्टोरी थी, अब मैं आपको बताता हूं आपको याद क्या रखना है, ठीक है, फिर मैं सवाल दिखाता हूं, ठीक है। आइए, तो आपको फॉर्मूला याद रखना है प्रोबेबिलिटी, ध्यान से सुनना गाइस। तो probability which is P I, ये क्या है, given number by total number. Given number कितना है, तो ये डिपेंड करता है ई टू दी पावर उसकी एनर्जी क्या है अपॉन में के बी टी। टोटल कितना है, that is what partition function, e to the power E I upon में के बी टी। ये आपका एक फाइनल एक्सप्रेशन बनेगा, ठीक है। और इस नीचे वाली चीज को ही अपन कहते हैं पार्टीशन फंक्शन। तो e to the power E I upon K B T upon में दैट्स इट।
ठीक है। Again let suppose, let suppose ये तो पहला हो गया, लेट सपोज अगर सेम मैं किसी जेथ लेवल के लिए लिखूं तो same N J upon N that should be E to the power E J upon K B T upon में summation of E to the power E J by K B T. और इसी को अपन ऐसा भी लिख सकते हैं E J upon K B T upon में क्यू, दैट्स इट। अब ये कोई आईथ लेवल का हो गया, ये कोई जेथ लेवल का हो गया, that is known as probability, probability है ना। अगेन कई बार सवाल में वो तो या तो प्रोबेबिलिटी बोलेगा तो डायरेक्ट इस फॉर्मूले से निकल जाएगा। अभी सवाल भी दिखाऊंगा। मान ले अगर वो सवाल में कहेगा फ्रैक्शन या रेशो, रेशो बताओ, रेशो प्रोबेबिलिटी रेशो बताओ ग्राउंड का और पहले का, आईथ का और जेथ का, तो कैसे निकालेंगे? तो सिंपल है, प्रोबेबिलिटी रेशो का मतलब है दोनों को डिवाइड कर दो। अबे प्रोबेबिलिटी रेशो का मतलब क्या होता है? रेशो का मतलब होता है कि सर जिसका भी रेशो पूछा उसको डिवाइड में लिया, तो पी आई अपॉन में P J, that should be N I upon N. P I का वैल्यू रखूंगा पूरा, N I upon N, N J upon N, that should be, इसको सॉल्व करो, E to the power E I upon K B T by Q upon E to the power E J upon K B T by Q. ठीक है, अब काटो जी, देखो this will cancel out, this will cancel out, answer becomes P I upon P J N I upon N J E to the power E I K B T upon E to the power E J upon K B T. इस माइनस को ऊपर लेके जाऊंगा, it become plus, so E to the power E I upon K B T into E to the power E J upon K B T. Base are same, power should be added, so E to the power minus E I plus E J upon में के बी टी। और इस माइनस को अगर बाहर कॉमन लूंगा, it becomes E I minus E J upon में के बी टी। और इसी चीज़ को आप कहते हैं that is the population ratio formula, जो आप स्पेक्ट्रा में भी पढ़ते हैं। तो यही वो फॉर्मूला होता है, that is N I upon N J, इसी को क्या बोलते हैं जी, P I upon P J, that is known as probability ratio, जो किसके बराबर होता है, E to the power E I minus E J upon में के बी टी। लो जी, तो यही फॉर्मूला जो आपको ध्यान रखना है, राइट। ये E I minus E J क्या है, डेल्टा ई, टी क्या है टेम्परेचर, के बी क्या है Boltzmann constant, and this is known as probability ratio, right, that is P I upon में पी जे। तो that is what the important formula, ठीक है। तो अब मैं एक लास्ट फार्मूला लिख दे रहा हूँ कंबाइन करके सबको। अगर वो प्रोबेबिलिटी पूछे तो आप निकालेंगे N I upon N which is G I. G I क्या होता है, डीजनरेसी अगर गिवन है सवाल में तो अपन डीजनरेसी भी इन्वॉल्व कर लेते हैं, G I E to the power E I upon K B T अपॉन में Q, where Q is known as partition function, right guys, partition function important है जी। अगेन इसका फॉर्मूला क्या होता है, summation of G I E to the power E I upon में के पी टी। गाइज ये जी आई से कंफ्यूज नहीं होना, जी आई क्या है, डीजनरेसी फैक्टर। अगर सवाल में बोल रखा हो ना डीजनरेसी, मतलब डबल ई डीजनरेट है ना, ट्रिपल ई डीजनरेट है ना, या तो डीजनरेसी दे ही देता है वो कि वन है कि टू है, राइट ना, तो उस केस में अपन को यहाँ पे डीजनरेसी वाली वैल्यू रखनी पड़ेगी, दैट्स इट, है ना। इस चीज़ को एक्सटेंड कैसे कर सकते हैं, एक्सटेंड भी कर सकते हैं अपन। क्यू क्या होगा जी, G naught E to the power E naught by K B T plus G one E to the power E one by K B T plus O, right. तो ये तो हो गया एक प्रोबेबिलिटी निकालने का फॉर्मूला। अगेन वो प्रोबेबिलिटी रेशियो पूछे तो P I upon P J is equals to N I upon N J. इसको याद कैसे रखना है, जो ऊपर लिखा हुआ है वही सबसे पहले पहले आएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे लिखा है पी आई तो ऊपर आया एन आई, यहाँ पे आएगा G I upon G J E to the power minus E I पहले आएगा, माइनस ई जे अपॉन में के बी टी, ठीक है। ये आपका फॉर्मूला बनेगा, ठीक है। जो ऊपर लिखा है दैट इज आई लिखा है तो सब में आई आई पहले आएगा, ठीक है। So this is known as population ratio का फॉर्मूला। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है जी, दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट ये भी है जिसको अपन कहते हैं पार्टीशन फंक्शन, ठीक है। तो आइए ये इंपॉर्टेंट क्यों है इस बात का मैं प्रूफ देना शुरू करता हूँ। दैट इज इस बात पे अपन सवाल करना शुरू करते हैं जी। पहला सवाल है, चलो यहीं से शुरू कर लेते हैं, ठीक है। इसी बार जो नेट हुआ है जून 2023, उसी में ये सवाल था। बहुत सिंपल है, कुछ नहीं याद रखना जी। पहले तो मैंने थोड़ी सी आपको बेसिक सी इसके पीछे की स्टोरी बताई है ना, इस चीज़ को समझ कैसे सकते हैं अपन, है ना। हालांकि अपन को याद क्या रखना है इस पूरी कहानी में, जो मैंने ये लिखा है जी, बस यही याद रखना है, ठीक है। अगेन इस पे सवाल कैसे होंगे, तो आइए मैं शुरू करता हूँ। ये सवाल है, कह रहा है the three state system with energy, energy दे रखा है कुछ, है ना, मान ले तीन स्टेट सिस्टम है, एनर्जी क्या है, minus E naught, zero and E naught. बहुत बढ़िया। ये थर्मल इक्विलिब्रियम में at temperature T, if beta E naught is equals to X, कुछ बीटा ई नॉट का वैल्यू दे रखा उसने एक्स, कह रहा है ये बताओ the probability of finding the particle in ground state. अभी मैंने सिखाया यहाँ पे कोई रेशो नहीं बोला है, सिंपल उसने बोला है प्रोबेबिलिटी बताओ ग्राउंड स्टेट की, बता देंगे जी, अब बता देंगे। देखो कैसे, P naught which is N naught by N which is G naught e to the power E naught by K B T upon में क्यू। और क्यू क्या होता है, क्यू क्या होता है, दैट इज इसको लिख ले summation of G I E to the power E I upon में के बी टी। पक्की बात है। अगेन अगेन यहाँ पे कहीं भी डीजनरेसी के बारे में कोई बात नहीं कही गई तो वन ले लेंगे, डीजनरेसी हटा देंगे। फिर फॉर्मूला कैसे बनेगा, E naught by K B T upon में summation of E I upon में के बी टी। अब ध्यान से सुनना, इसको सॉल्व कैसे करना है। तो अगर मैं बात करता हूं ग्राउंड स्टेट की, तो ग्राउंड स्टेट में तुझे पता है एनर्जी क्या दिख रही है, जीरो। ग्राउंड स्टेट तो यही है, इसका एनर्जी क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ पे जीरो रखोगे तो आंसर will be ऊपर कितना आ जाएगा जी, E to the power zero upon में summation E to the power E I upon में के बी टी। तो किसी की भी पावर जीरो कितना होता है, वन अपॉन में summation E to the power E I upon में के बी टी। अब सवाल उठता है, इसी को हम क्यू भी कह सकते हैं ना, क्यू भी लिख सकते हैं। तो इस इसका वैल्यू निकलते ही हमारा पी नॉट का वैल्यू निकल जाएगा, that mean सवाल सॉल्व हो जाएगा। अब इसका वैल्यू कैसे निकले, ध्यान सुनना। तो अगर मैं क्यू का वैल्यू देखूं तो पहली बात तो तीन लेवल है, तो तीन तीन लेवल्स के लिए क्यू लिखा जाएगा, है ना। That is what G naught degeneracy one ही है, तो E to the power E naught by K B T, है ना। इसको अपन जीरो या इसको लिख ले तो ई नॉट जीरो और E one, sorry E naught, है ना। इसको सॉल्व कर ले, E to the power minus E naught by K B T plus E to the power E naught by K B T plus E to the power, ये प्लस हो जाएगा एक। ये मैंने कैसे किया एक बार मैं फिर से करके दिखा देता हूँ, कोई बात नहीं जी। देखो क्यू क्या होता है तुम्हारा, इंपॉर्टेंट है गाइस, ये चार नंबर का सवाल पूछा गया था, आइए इसको कर देते हैं, बहुत सिंपल है। देख क्यू क्या होता है, summation of E to the power E I upon में के बी टी, पक्का। अब इसमें तीन लेवल है, तो ई टू दी पावर पहला कितना है, जीरो नॉट है, that is minus E naught है, तो माइनस ई नॉट अपॉन में के बी टी प्लस, इसमें एनर्जी कितना, zero, E to the power minus zero plus E to the power, यहाँ पे ई नॉट है अपॉन में के बी टी, दैट्स इट। पहले में एनर्जी कितना है, यहाँ पे माइनस ई नॉट है, यहाँ पे जीरो हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा माइनस ई नॉट. सॉल्व करो जी, ये कितना हो जाएगा वन, तो ये आपका वो फर्दर सॉल्व करोगे, रीअरेंज करोगे तो one plus e to the power E naught by K B T plus e to the power minus E naught by K B T. ये आपका एक सिंपल सा एक्सप्रेशन बनेगा क्यू। अब सवाल में हमें कुछ गिवन है, दैट इज दिस। इसका मतलब, इसका मतलब ये है कि सर किसी में भी लेट सपोज अगर इस टू को आप इस साइड ले सकते हो, इसको रीअरेंज कर सकते हो, ये गिवन है, है ना, तो टू कॉस एच एक्स भी लिख सकता हूँ is equals to e to the power x plus e to the power minus x. तो अगर कुछ भी ऐसा गिवन हो e to the power x, e to the power minus x, तो उसको मैं किसके बराबर लिख सकता हूँ, टू कॉस एच एक्स के बराबर। लेट सपोज हेयर अगर मैं बात करता हूँ तो इस पूरी चीज़ को अगर मैं कंपेयर करूँ तो ये पॉजिटिव का एक्स आ गया, सेम चीज़ है, और सेम चीज़ में ये माइनस आ गया। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे मैं इस पूरी चीज़ की जगह लिख सकता हूँ मैं टू कॉस एच एक्स। अब एक्स क्या होगा तेरा, जो भी पावर में है, तो पावर क्या है, ई नॉट बाय के बी टी, तो ई नॉट बाय के बी टी, तो ये आ गया तेरा क्यू। अब तेरा आंसर क्या आ रहा था, वन अपॉन क्यू, इसका वन अपॉन क्यू करोगे one plus two cos h x, तो यहाँ पे देख कॉस एच एक्स की टर्म में दे रखा है तो इसको एक्स ही मान रखा उसने, दैट मीन्स यहाँ पे तू एक्स ही रख दे, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन में एक्स की टर्म में दे रखा है। तो इसका जब तू रिवर्स करेगा तो रिवर्स करते ही कॉस एच एक्स की पावर में minus one, that is what option number D is the correct answer. ध्यान रखना यहाँ पे टू का क्रॉस मल्टीप्लाई जरूर करना, नहीं तो ऑप्शन सी वाला मैच कर जाएगा, है ना, जो कि गलत होगा। तो ऑप्शन आपका जो सही है दैट इज व्हाट डी। तो ये फोर मार्क्स का पूछा गया था, इंपॉर्टेंट था जी सवाल, अच्छा सवाल था, बिल्कुल प्रोबेबिलिटी वाले फॉर्मूले से ही होना था, कुछ नहीं किया, सिंपल एक प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला लगाया, उसके नीचे क्यू बचा था, यहाँ पे मैंने जीरो की रख दिया एनर्जी, अभी मैंने ऊपर वाले में जीरो रखा ना क्योंकि उसने ग्राउंड स्टेट का पूछा, तो ये ग्राउंड स्टेट है जिसमें एनर्जी जीरो है, तो इसका वैल्यू निकालोगे तो इसका वैल्यू निकलते ही तेरे पास one upon one plus two cos h x बचेगा, और इसको ऊपर लेके जाओगे तो इसके पावर में माइनस वन आ जाएगा, और वही कहीं ना कहीं आंसर में भी मेंशन है, that is what option number D. तो यहाँ से अपन ने ये पहला सवाल देखा based on this formula that is known as probability formula, ठीक है। अगेन आगे चलते हैं जी, आगे चलते हैं। एक सवाल है जी ये वाला, ये सवाल है गेट 2019 का, ठीक है। इस सवाल में क्या करना है, बहुत सिंपल है, consider the two state system, जो भी बोल रहा बनाते चलो, दो स्टेट सिस्टम है, हैविंग एनर्जी कौन कौन सी है जी, जीरो और टू के बी टी, बहुत बढ़िया। अब इसमें डीजनरेसी बोला गया है, डीजनरेसी इज, तो जी नॉट कितना है जी वन और जी वन कितना है जी टू।
Again the value of partition function पूछ रहा है, बता देंगे जी, बिल्कुल बता देंगे। क्यू क्या होता है sir, summation of G I E to the power E I upon में के बी टी, पक्की बात है। अब यहाँ पे दो लेवल हैं तो इसको दो तक एक्सटेंड करूंगा, मतलब G naught e to the power E naught by K B T plus G one e to the power E one by K B T, दो तक एक्सटेंड करूंगा। अब इसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे, देखो जी नॉट कितना है one, e to the power E naught क्या है zero, plus G one two e to the power minus two K B T upon में के बी टी, इसको काट दो, what it becomes. अब इसको सॉल्व करेंगे, we got our answer. तो that is very very important, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है जी। One plus two e to the power minus two is an answer. तो कुछ नहीं किया, सिंपल पार्टीशन फंक्शन वाला फॉर्मूला लगाया, जो जो डाटा था उसको सब्सटीट्यूट किया, ये आंसर आ गया, दैट्स इट, राइट। तो कहीं ना कहीं डायरेक्ट पार्टीशन फंक्शन से भी आ सकता है। फिर से मैं उसी स्लाइड पे चलता हूँ जी। अपन ने एक सवाल तो इस पे किया, अब दूसरा सवाल हमने इस पे किया, राइट ना। इस पे डायरेक्ट अपन ने वैल्यू सब्सटीट्यूट करके आंसर निकाला। अगेन आगे चलते हैं जी, ये रहा जी अगला सवाल। ये सवाल है, ये भी नेट में पूछा गया है। ये सवाल क्या कह रहा है, कह रहा था vibration of the homonuclear diatomic molecule is nu. कोई न्यू फ्रीक्वेंसी से मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहे हैं। The temperature at which the population of first excited state will be half that of ground state. कहने का मतलब कि ये बताओ कि कौन सा ऐसा टेम्परेचर होगा जिस पे पॉपुलेशन फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की हाफ हो जाएगी ग्राउंड स्टेट से। मतलब अगर मान लो पॉपुलेशन का मतलब हो गया पी या पी वन, तो पी वन क्या होता है एन वन अपॉन एन। तो पॉपुलेशन क्या रहा है, अगर मान लो मैंने कहा जी ये पी है तो पी नॉट का क्या होगा जी, या इसको दूसरे ढंग से बोल ले, ग्राउंड स्टेट का मान ले मैंने कहा पी पॉपुलेशन है या एन वन पॉपुलेशन है, क्योंकि अगर मैं पॉपुलेशन रेशियो का फॉर्मूला लगाता हूँ N one upon N naught is equals to G one upon G naught e to the power minus delta E upon में के बी टी। फॉर्मूला ये लगेगा। ये जो फॉर्मूला अपन ने बोला कहीं ना कहीं ये इस वजह से लगा क्योंकि यहाँ पे ना हमको दो प्रोबेबिलिटीज या दो पॉपुलेशंस का कहीं ना कहीं वैल्यू दे रखा है। कहने का मतलब population of first excited state is half that of ground state. तो यहीं से मुझे ये पता लग गया कि दो पॉपुलेशन का कहीं ना कहीं रिलेशन पूछा है, तो वो इस प्रकार से इस फॉर्मूले से देखा जाता है। अब इस फॉर्मूले में बोला है कि जो पॉपुलेशन है ग्राउंड स्टेट का या फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट का वो हाफ है ग्राउंड स्टेट के। तो अगर मैं एन वन की बात करता हूं, ऑब्वियसली पॉपुलेशन बोल रहे हैं, एन वन बोल रहे, वो कितने हैं ग्राउंड स्टेट के हाफ है, और ग्राउंड स्टेट का एन नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। अगेन इसमें डीजनरेसी कहीं नहीं बोली गई तो डीजनरेसी वन हो जाएगा। अब ये डेल्टा ई कितना बोला है, ठीक है, तो यहाँ पे जो डेल्टा ई बोला है that is what equal to h nu, है ना, दैट इज फ्रीक्वेंसी होता है जो तेरे पास गैप होता है, that is what h nu होता है, ठीक है। डेल्टा ई कितना होता है, एच न्यू गैप होता है, है ना, वाइब्रेशन में जो गैप होते हैं ना एनर्जी लेवल्स में, वो कितने होते हैं जी, एच न्यू। तो तुझे डेल्टा ई पता है, तुझे के बी पता है, तुझे टेम्परेचर निकालना है, एन वन और एन नॉट का इंफॉर्मेशन भी सवाल में दे रखा है, वैल्यू सब्सटीट्यूट करो जी। देखो एन वन का वैल्यू कितना है, N naught by two upon में एन नॉट। अब एन वन की जगह एन नॉट बाई टू रख दिया, that becomes degeneracy factor one है, e to the power delta E upon में के बी टी। अब ये कैंसिल आउट हो जाएगा, it becomes one by two is equals to e to the power minus delta E upon में के बी टी। दोनों साइड लॉग लूंगा, ये बनेगा L N one by two is equals to, ये लॉग और एक्सपोनेंशियल कैंसिल आउट हो जाएंगे, डेल्टा ई अपॉन में के बी टी। अगेन इसको ऊपर लेके जाऊंगा तो L N two to the power minus one बनेगा, is equals to minus delta E upon में के बी टी। अब इस माइनस की जो पावर है लॉग का प्रॉपर्टी इस्तेमाल करके इसको आगे भी ला सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ minus L N two is equals to minus delta E upon K B T. This minus and minus will cancel out. अपन को टेम्परेचर निकालना है, टेम्परेचर को इधर ले जा, तो डेल्टा ई अपॉन में K B into L N two, और डेल्टा ई कितना है तुम्हारा एच न्यू, तो तेरा फाइनल आंसर जो दिखेगा वो ऐसे दिखेगा एच न्यू अपॉन में के बी एल एन टू। तो देखो टेम्परेचर पूछा है उसने, बोला है किस टेम्परेचर पे ऐसा होगा, है ना, तो हमने टेम्परेचर निकाला एच न्यू अपॉन में के बी इंटू में L N two, option number B. जो आपका ऑप्शन नंबर बी होगा वो करेक्ट हो जाएगा। और ऐसे सवाल फोर मार्क्स के ही पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कुछ नहीं करना, सिंपल सा फॉर्मूला है, रेशो निकालना है, वैल्यू रखनी, आंसर, ठीक है। चलिए जी आगे चलते हैं। अगली बात, that is this is also the question same, ये भी उसी रेशो वाले कॉन्सेप्ट पे ही बेस्ड है। आइए इस सवाल को भी कर लेते हैं। कह रहा है if the energy of the bare proton, है ना, if the energy of the bare proton aligned along and against the external magnetic field, तो एनर्जी दे रखा है जब वो अलाइन करता है अलोंग और अगेंस्ट, तो अलोंग पहले बोला है इसलिए जो एनर्जी पहले दे रखा होगा वो अलोंग का होगा। अबे अलोंग अगेंस्ट बोला है ना, तो यहाँ पे एनर्जी जो पहले दे रखा होगा वो अलोंग के कॉरेस्पॉन्डिंग होगा और ये अगेंस्ट का होगा।
देन पूछ रहा था ratio of probability of finding the particle along and against. ध्यान सुनना, बोला है उसने रेशियो, तो जब भी रेशियो निकालना हो तो रेशियो में डेफिनेटली सर कुछ ऊपर रखते हैं और कुछ नीचे रखते हैं। ऊपर कौन सा होगा, जो उसने पहले बोला है, दैट इज अलोंग वाला ऊपर आएगा। तो आपको निकालना क्या है इस सवाल में, हमें निकालना ये है कि जो P अलोंग है अपॉन P अगेंस्ट है वो कितना होगा, वो कितना होगा जी, ये निकालना है बस। कैसे निकालेंगे, बहुत सिंपल है, N along by N against, वही फॉर्मूला लगाऊंगा, दैट इज डीजनरेसी यहाँ पे नहीं दे रखी, वन आ जाएगा direct, E to the power delta E. तो मैंने अभी आपको जब एक्सप्रेशन लिखा था आपको सिखाया था, जब भी ऊपर मान ले अलोंग लिख रहा हूं तो ऊपर जो भी पहले लिखूंगा वो अलोंग के टर्म में ही आएगा। मतलब अगर पी अलोंग लिख रहा हूं तो एन अलोंग, अगेन यहां पे लिखूंगा जी E of along minus E of against upon में केपीटी, राइट गाइस। अब यहां पे आपको जो जो बातें निकालनी है, देखो उसने एनर्जी अलोंग का दे रखा है, यहाँ पे रख दो जी, अगेंस्ट का दे रखा है, यहाँ पे रख दो। इसको सॉल्व करोगे तो ये रेशो ही उसने पूछा है, सॉल्व करो जी। E to the power minus E along कितना है, minus H cut B Z upon में टू, है ना। सवाल देख के डरना नहीं है जी, बिल्कुल वही सेम स्टोरी है, अपॉन में two minus H cut gamma B Z by two. ये माइनस क्यों हो गया, क्योंकि ऑब्वियसली प्लस है ना, इस प्लस को जब तू मल्टीप्लाई करेगा तो ये माइनस ही हो जाएगा, है ना, बाय में कुछ नहीं किया, सिंपल वैल्यू रखी। अब फर्दर इस माइनस है, बाहर तो माइनस है, इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करो तो what it becomes, E to the power H cut gamma B Z by two, and again this minus minus become plus H cut gamma B Z by two, whole के अपॉन में क्या है जी, के बी टी। अब देखो दोनों चीज सेम हो गई, दोनों ऐड हो जाएगा तो बनेगा two H cut gamma B Z by two, और नीचे वाले टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ओवरऑल बचेगा क्या, ओवरऑल जो तुम्हारा एक्सप्रेशन बचेगा वो बचेगा E to the power H cut gamma B Z upon में K B T. That's your answer, H cut gamma B Z upon में K B T, option number D is the correct one. That's it. दो लाइन में सवाल हो जाता है भैया, चार नंबर का सवाल है, फोर मार्क्स।
ठीक है गाइस, तो ऐसी पता नहीं कितने सवाल पूछे गए हैं नेट और गेट में, राइट ना। मैंने आपको करना सिखा दिया यहाँ पे, जितने भी जो भी उसने बोल देगा वो या तो प्रोबेबिलिटी रेशियो बोल देगा या अगेन किसी एक लेवल पे बोल देगा, जैसे ग्राउंड स्टेट का प्रोबेबिलिटी बताओ, राइट ना। अगेन इसमें से डेल्टा ही पूछ लेगा, रेशो देके डेल्टा ही पूछ लेगा, रेशो देके टेम्परेचर पूछ लेगा, है ना। तो ऐसे ही सवाल आ सकते हैं। कहने का ओवरऑल मतलब ये है कि अगर आपको इन फॉर्मूलेस का आइडिया है तो आप इन सारे सवालों को ईजिली कर पाएंगे। तो दैट इज इम्पॉर्टेंट, है ना, ये इंपॉर्टेंट हैं सारे फॉर्मूले, राइट गाइस। अगेन अगली बात, ये तो अपन ने बेसिक सा फॉर्मूला देखा पार्टीशन फंक्शन का और उस पर अपन ने कुछ सवाल किए हैं। अगेन इसी स्टोरी में अब मैं पार्टीशन फंक्शन के बारे में फीचर देखूंगा, फीचर ऑफ पार्टीशन फंक्शन, ठीक है। इसके फीचर क्या है, आइए इसके फीचर देखते हैं, फिर उस पर भी सवाल दिखाऊंगा मैं। अब अपन पढ़ने वाले हैं जी इस feature of partition function, important है, इंपॉर्टेंट है जी। पहला फीचर क्या है, ये जो फंक्शन है ना पार्टीशन फंक्शन, इसको मैं अब क्या लिखूंगा जी, Q is a unitless entity. मतलब जो पार्टीशन फंक्शन है ना ये यूनिटलेस है। इसका मतलब क्या है, बहुत सिंपल सा मतलब ये है, लेट सपोज मैं इसको एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लें अपन ने इसका एक्सप्रेशन लिखा ना, e to the power E I upon में के बी टी, तो ऊपर क्या है सर, एनर्जी, ये क्या है, एनर्जी है, ये क्या है जी, एनर्जी है। तो अगर ऊपर भी एनर्जी है नीचे भी एनर्जी है तो एनर्जी बाय एनर्जी यूनिट क्या होगा, यूनिटलेस, कट जाएगा वो। तो इसीलिए अपन कह सकते हैं जो पार्टीशन फंक्शन है इज अ यूनिटलेस एंटिटी, इसका कोई यूनिट नहीं है। और ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब अपन ट्रांसलेशनल पार्टीशन फंक्शन लिखते हैं, देन वाइब्रेशनल लिखते हैं, देन रोटेशनल लिखते हैं, उन सारी बातों को समझने के लिए ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। That is rotational partition function is a unitless entity, है ना। वो सारी बातें जो मैंने अभी बोली ना, ट्रांसलेशनल, वाइब्रेशनल, रोटेशनल, उसमें जब अपन यूनिट कन्वर्जेंस की बात करते हैं ना, उस यूनिट कन्वर्जन को सीखने के लिए ना हम इस बात का इस्तेमाल करते हैं कि पार्टीशन फंक्शन हमेशा यूनिटलेस ही होना चाहिए, ठीक है। अगेन आगे दूसरी बात, जो भी पार्टीशन फंक्शन है has a value equal to, कैसे लिख लो, the probability of finding the particle in ground state is equal to reciprocal of partition function. मतलब, मतलब ये है कि जब भी मैं आपसे कहता हूं ना पार्टीशन फंक्शन और प्रोबेबिलिटी ऑफ ग्राउंड स्टेट, है ना, मैंने यहाँ पे ग्राउंड स्टेट के प्रोबेबिलिटी की बात करी है, जब भी probability of finding the particle in ground state P naught, ये वैल्यू किसके बराबर होता है? रेसिप्रोकल ऑफ पार्टीशन फंक्शन। ऐसा क्यों? तो बहुत सिंपल है, अगर मैं पी नॉट की बात करता हूं तो होता है E to the power E naught by K B T upon में क्यू, यही फॉर्मूला होता है। अब पी नॉट मतलब कि ग्राउंड स्टेट का एनर्जी अपॉन में total partition function. Again P naught है तो पी नॉट मतलब ग्राउंड स्टेट, और ग्राउंड स्टेट का जनरली एनर्जी जो होता है, the energy of ground state is equals to zero, that means E naught का वैल्यू क्या है, जीरो मानते हैं, तो यहाँ पे जीरो रखोगे तो पी नॉट का वैल्यू क्या आएगा, वन अपॉन क्यू। तो जो भी वैल्यू होगा प्रोबेबिलिटी का ग्राउंड स्टेट में वो कहीं ना कहीं वन बाय क्यू होगा, that means reciprocal of Q होगा। ये दूसरी बात थी। तीसरी बात, partition function will never be zero. जो पार्टीशन फंक्शन का वैल्यू है, क्यू है, उसका वैल्यू कभी भी जीरो नहीं आ सकता। उसका मिनिमम वैल्यू कितना हो सकता है? The minimum value of Q, उसका मिनिमम वैल्यू एक के बराबर हो सकता है, जीरो का भी नहीं हो सकता। ठीक है, आइए इस बात को प्रूव कर देते हैं, इंपॉर्टेंट है जी। तो मान लो मैंने लिखा पार्टीशन फंक्शन का formula G naught E to the power E naught by K B T, इसको इन जनरल बोलें तो G I E to the power E I upon में के बी टी। बस फॉर्मूलेज याद होने चाहिए गाइज प्लीज। स्टैटिस्टिकल में बस अगर फॉर्मूलेज याद है ना और उस फॉर्मूलेज पे आपने दो चार सवाल कर रखे हैं तो पक्का अगर उससे सवाल आया तो हो जाएगा जी, पक्का हो जाएगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल लेट सपोज अपन ने ये पार्टीशन फंक्शन का फॉर्मूला भी लिखा भी था। अब इस पार्टीशन फंक्शन को अगर मुझे एक्सटेंड करना है तो कैसे करूंगा? G naught E to the power E naught by K B T, G one E to the power E one by K B T plus G two E to the power E two by K B T plus one.
राइट। अब यहां पे क्योंकि अपन ने अभी जस्ट बोला कि energy of ground state is taken as zero, तो क्यू कितना हो जाएगा जी, G naught E to the power zero plus G one E to the power E one by K B T, G two E to the power E two by K B T plus one, right. अब यहां पे इस चीज को फर्दर अगर मैं आगे सॉल्व करता हूं तो ई टू दी पावर या किसी की भी पावर जीरो कितना होता है, वन होता है। G one E to the power E one by K B T plus G two E to the power E two by K B T plus one. तो ये तो अपन ने एक सिंपल सा जनरलाइज्ड एक्सप्रेशन निकाला। अब ऊपर क्या कह रहा है कि सर पार्टीशन फंक्शन का मिनिमम वैल्यू कितना हो सकता है ये बताओ। इस बात को अपन कंसेप्चुअली भी समझ सकते हैं और मैथमेटिकली भी समझ सकते हैं। मैथमेटिकली कैसे समझेंगे? लेट सपोज अगर मैं कहता हूं मैं टेम्परेचर घटा दूं, टेम्परेचर टेंड्स टू जीरो कर दूं, तो टेम्परेचर जीरो कर दूं तो यहाँ भी जीरो यहाँ भी जीरो है ना, और डिनोमिनेटर में जीरो मतलब किसी की भी डिनोमिनेटर में जीरो रखने से वो चीज़ इनफाइनाइट बनती है, राइट ना। तो क्यू कितना हो जाएगा जी, G naught plus G one E to the power minus infinity plus G two E to the power minus infinity plus one. और किसी की भी पावर इन्फिनिटी कितना होता है जी, zero, G naught zero plus zero plus one so one. That means उसका मिनिमम वैल्यू किसके बराबर होता है, ग्राउंड स्टेट डीजनरेसी के बराबर। और जनरली ग्राउंड स्टेट का डीजनरेसी कितना होता है, वन। तो यहाँ पे और बढ़िया तरीके से लिखना चाहते हो तो ऐसे लिख लो, must be equal to degeneracy of ground state, है ना। इस पे टिफर पे भी सवाल था ना, टिफर का सवाल है इस पे, अभी मैं सवाल लिख दे रहा हूँ। तो यहाँ से अपन ने पहली बात तो ये समझी कि सर जब भी मैं टेम्परेचर को जीरो करता हूँ, टेम्परेचर जीरो करने का मतलब लेट सपोज कि सर आपने कहा पार्टीशन फंक्शन हमें डिस्ट्रीब्यूशन बताता है एनर्जी लेवल्स का कि मॉलिक्यूल कुछ इस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूटेड हो सकते हैं। मान लो अगर आपने टेम्परेचर ही घटा दिया, जीरो कर दिया, तो मॉलिक्यूल ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ होंगे सर, सारे के सारे ग्राउंड पे आ सकते हैं। अबे कहीं तो रहेंगे ना, ग्राउंड पे तो रहेंगे ना। तो पार्टीशन फंक्शन का वैल्यू जीरो नहीं होगा क्योंकि वो ग्राउंड पे है तो, है ना, उसका पार्ट ग्राउंड पे है तो दैट मीन्स कि पार्टीशन फंक्शन का कुछ ना कुछ वैल्यू तो रहता ही है, जीरो नहीं होता। अब इसी चीज को अपन कह सकते हैं कि सर टेम्परेचर जीरो करने पे मॉलिक्यूल ज़्यादा से ज़्यादा ग्राउंड पे आ सकते हैं ना। तो इसीलिए अपन ने कहा कि जो भी पार्टीशन फंक्शन का वैल्यू है वो degeneracy of the ground state के बराबर है ना। इसको लिखना चाहते हो तो ऐसे भी लिख लो, डीजनरेसी ऑफ ग्राउंड स्टेट के बराबर है। तो लेट सपोज अगर मैं इसी पे सवाल पूछूं आपसे, क्वेश्चन।
The value of partition function when temperature tends to zero for doubly degenerate ground state. तो इसका आंसर क्या होगा? बहुत सिंपल है, मैं ऑप्शन देता हूँ A B C D zero one two three. तो मैंने अभी आपको समझाया कि जब भी पार्टीशन फंक्शन का वैल्यू देखना है when temperature tends to zero, तो पार्टीशन फंक्शन किसके बराबर होता है? Degeneracy of the ground state. और यहाँ पे डीजनरेसी कितना बोल रखा है? और doubly degenerate ground state, that means answer will be two, right ना। ये टिफर 2015 का सवाल है, ठीक है गाइस। तो कुछ इस प्रकार से इन सारे फीचर्स पे भी सवाल बनते हैं, ठीक है। अभी अपन नेट के भी सवाल करेंगे। तो फिलहाल के लिए ये था कि पार्टीशन फंक्शन का कभी वैल्यू जीरो नहीं होता, उसका मिनिमम वैल्यू कितना होता है? Degeneracy of the ground state. तो सर ठीक है, उसका मिनिमम वैल्यू तो इतना होता है, मैक्सिमम बताओ कितना हो सकता है, है ना। तो आजा मैक्सिमम भी पता कर लेते हैं जी, ठीक है। आओ जी, तो अपन को पता है, इसको मैं इक्वेशन नंबर वन दे देता हूँ, this is what case one, ठीक है। अब मैं चलता हूँ जी using equation one, G naught plus G one e to the power E one by K B T, G two e to the power E two by K B T, G three e to the power E three by K B T and so on, ठीक है। अब इसमें मुझे मैक्सिमम का वैल्यू देखना है, दैट मीन्स जब टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा है, मतलब इनफाइनाइट है, तो वैल्यू रखो जी G naught e to the power G naught plus G one e to the power E one by infinite, E two by infinite and so on. Obviously temperature है तो सब में इन्फिनिटी का साइन आ जाएगा डिनोमिनेटर में, और किसी के भी अगर रेसिप्रोकल में या यूं कह ले डिनोमिनेटर में इन्फिनिटी है तो वो पूरी चीज़ जीरो बन जाती है। तो Q becomes G naught plus G one e to the power zero. अबे किसी की भी अगर डिनोमिनेटर में जीरो हो तो वो इन्फिनिटी बनती है, अगर इन्फिनिटी हो तो वो जीरो बन जाता है, राइट ना। ये बनता है G naught e to the power zero plus one. अब इसका वैल्यू देख लो, लो जी, और इसी चीज़ को अपन कहते हैं G one plus G two plus G three, that is what degeneracy of each level. और इन सबको ऐड कर दूंगा तो ये, ये क्या कहलाएगा, समेशन ऑफ डीजनरेसी। तो जब भी मैं पार्टीशन फंक्शन का वैल्यू आपसे पूछता हूं at this condition that is temperature tends to infinity, या फिर एट हाई टेम्परेचर बोल दूं, या फिर मैक्सिमम वैल्यू बोल दूं, तो आपको पता होना चाहिए that is the equal to sum of degeneracy of all state, है ना। ऐसे लिख लो यहां पे, sum of degeneracy of all state. तो आइए इस बात पे, अब जैसे कि मैंने ये बात बताई आपको केस वन, इस पे सवाल करवाया अपन ने, ये सवाल किया। अगेन ये जो केस टू था जिसमें अपन ने बोला जब टेम्परेचर टेंड्स टू इन्फाइनाइट होगा, बताओ मेरे पास डीजनरेसी या यूं कह ले पार्टीशन फंक्शन क्या होगा, that should be equal to summation of degeneracy of all state. अब इस पे सवाल कैसे आता है, तो एक सवाल पूछा गया है इस पे CSIR NET 2014 दिसंबर का। ये सवाल करना कैसे, बहुत सिंपल है। कह रहा है कि when temperature tends to infinite, जब भी टेम्परेचर इन्फिनिटी की तरफ जाता है, ये बताओ the value of single partition function will be, single partition function का वैल्यू क्या होगा। तो बहुत सिंपल है कि सर पार्टीशन फंक्शन जब टेम्परेचर जीरो हो जा रहा है और टेम्परेचर जब इनफाइनाइट हो रहा है, दोनों पे ही अपन ने अभी देखा, इसमें ग्राउंड स्टेट डीजनरेसी के बराबर है, इसमें सारी डीजनरेसीज या जितनी भी स्टेट है सबकी डीजनरेसीज के सम के बराबर है। इसमें से टी टेंड्स टू इनफाइनाइट पे पूछा है तो अपन कहेंगे जी summation of all the degeneracies of the all state, है ना, या यूं कह ले summation of degeneracy of all state. ठीक है गाइस, चलिए आगे चलते हैं। तो अगली बात जो अपन पढ़ने वाले हैं, सीखने वाले हैं, वो अगला फीचर है। तो अपन ने यहाँ से फीचर ऑफ पार्टीशन फंक्शन में पहला फीचर जाना कि सर जो पार्टीशन फंक्शन है उसका कोई यूनिट नहीं है, वो यूनिटलेस है। दूसरा अपन ने कहा कि जो पार्टीशन फंक्शन है उसका जो रेसिप्रोकल है that should be equal to probability of the ground state. Again हमने कहा पार्टीशन फंक्शन कभी जीरो नहीं होता, उसका minimum value degeneracy of ground state के बराबर हो सकता है और मैक्सिमम वैल्यू कितना हो सकता है जी, sum of degeneracies of all the state, right. Again चौथा, जो भी पार्टीशन फंक्शन है आर मल्टीप्लिकेटिव इन नेचर।
Partition function are multiplicative in nature. इसका मतलब, इसका मतलब जब भी लेट सपोज अगर मैं कहता हूँ पार्टीशन फंक्शन वन है, फिर टू है, फिर थ्री है, तो ये ऐड नहीं होंगे, ये क्या होते हैं जी, मल्टीप्लाई होते हैं। That is the meaning of ये जो पार्टीशन फंक्शन है वो मल्टीप्लिकेटिव इन नेचर है। अगेन पांचवा बिंदु, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगर let suppose if we have n particle, और वो भी कैसे, n distinguishable particle, guys important है डिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल। तो आपको जो अपन ने पहला लेक्चर देखा था इसका स्टैटिस्टिकल का, उसमें अपन ने कहीं ना कहीं इस डिस्टिंग्विशेबल और इनडिस्टिंग्विशेबल वाली स्टोरी से सवाल किए थे, है ना। हमने कहा था कि अपने पास जब भी डिस्टिंग्विशेबल होंगे उसके लिए फॉर्मूलेस अलग होंगे नंबर ऑफ वेज निकालने के लिए। जब भी अपन इनडिस्टिंग्विशेबल की बात करते हैं उस तो उसके लिए फॉर्मूलेज अलग होंगे नंबर ऑफ वेज निकालने के लिए। सिमिलरली यहाँ पे भी हम डिस्टिंग्विशेबल की बात करेंगे। हमने कहा कि अगर एन डिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल हैं are distributed in n ways, कहने का मतलब अगर एन डिस्टिंग्विशेबल पार्टिकल हैं और उनको एन तरीकों से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, तो इस केस में टोटल पार्टीशन फंक्शन कैसे दिया जाता है? फंक्शन इज गिवन एज, तो इसमें टोटल पार्टीशन फंक्शन दिया जाएगा क्यू, है ना। अगर मैं एन, एन तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया ना, are distributed in n ways, कहने का मतलब मान ले अगर एन पार्टिकल है तो मैंने यहाँ पे मॉलिक्यूल को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ये पहला तरीका है। फिर ऐसा भी हो सकता है कि मॉलिक्यूल में ये भी तरीका हो सकता है, तो ऐसे एन तरीके हैं, है ना। तो अगेन जब पहला तरीका कह रहा हूँ तो इसका कुछ पार्टीशन फंक्शन का वैल्यू होगा, अगर ये तरीका कह रहा हूँ तो इसका पार्टीशन फंक्शन का वैल्यू होगा। अगर ऐसी एन तरीके हैं तो एन वैल्यूज होंगे पार्टीशन फंक्शन के। और हमने अभी बोला कि पार्टीशन फंक्शन ऐड नहीं होते, मल्टीप्लाई होते हैं, तो इसीलिए अपन कहेंगे जी क्यू, फिर दूसरे के लिए क्यू, फिर तीसरे के लिए क्यू, फिर चौथे के लिए and so on so on, that means Q to the power n. अगर एन टाइम्स है तो क्यू की पावर एन हो जाएगा। ऑब्वियसली ना दो क्यू को मल्टीप्लाई करता हूं तो क्यू स्क्वायर हो जाता है, अगर ऐसी एन टाइम्स करूंगा तो क्यू की पावर एन हो जाएगा। ये कब है? जब डिस्टिंग्विशेबल है। और let suppose same story, n indistinguishable particle, उसको मैं एन वेज में ही डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूं, तो इस केस में जो आपके पास टोटल पार्टीशन फंक्शन बनेगा वो कितना बनेगा, तो ये चीज़ अपन ने लास्ट क्लास में भी डिस्कस करी थी और ये चीज़ आपको ध्यान भी रखनी है। जब भी मैं डिस्टिंग्विशेबल से इनडिस्टिंग्विशेबल आता हूँ तो इसमें जो स्टोरी में बदलाव आता है ना, that is let suppose distinguishable के लिए सेम चीज़, एन डिस्टिंग्विशेबल के लिए, एन डिस्टिंग्विशेबल के लिए एन तरीके से कितना आ रहा है total partition function, Q to the power N. अब अगर मैं इनडिस्टिंग्विशेबल्स का एन तरीकों से डिस्ट्रीब्यूशन करता हूं तो जो भी q to the power n है उसके डिवाइड में एन फैक्टोरियल आ जाएगा। तो ये एन फैक्टोरियल क्यों आ रहा है, क्योंकि जैसे ही मैं इनडिस्टिंग्विशेबल्स के लिए बातें बोलने शुरू कर दे रहा हूँ। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जब भी मैं डिस्टिंग्विशेबल से एन डिस्टिंग्विश या इनडिस्टिंग्विशेबल आता हूँ, मैं वन अपॉन एन फैक्टोरियल का डिवाइड करता हूँ या मल्टीप्लाई कर देता हूँ, एन फैक्टोरियल का डिवाइड कर देता हूँ, एक ही बात है ना। इसको ऐसे लिख ली, डिवाइड बाय एन फैक्टोरियल। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, आइए मैं इस पे भी सवाल दिखा देता हूँ जी। ये है जी सवाल CSIR NET 2015 जून में पूछा गया है। कह रहा है the indistinguishability correction in the Boltzmann formulation is incorporated with the following ways. तो इनडिस्टिंग्विशेबिलिटी करेक्शन मतलब कि जैसे मैं डिस्टिंग्विशेबल से इनडिस्टिंग्विशेबल जाता हूँ, मैं एन फैक्टोरियल का डिवाइड करता हूँ। तो इसमें बोला है कि is replaced by Q by N. जो भी क्यू एन होता है वो Q N by N factorial हो जाता है। जो भी क्यू होता है तो डेफिनेटली यही होता है, जो क्यू एन था उसको अपन ने कहा Q N by N factorial, that is what option number B, right guys. तो this is also very very important, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितनी भी बातें मैं बोल रहा हूँ सारी बातों पे मैं आपको सवाल दिखाते चल रहा हूँ जी, ठीक है। ये सारी बातें आपको ध्यान भी रखनी है जी, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हो गए जी feature of partition function, right. ये हो गए जी इनके पांच फीचर पार्टीशन फंक्शन के। और इस पार्टीशन फंक्शन से पहले जो अपन ने बातें बोली हैं that is related to the formula, है ना, that is this, this is also very very important. तो ये कहीं ना कहीं एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन था पार्टीशन फंक्शन के लिए, राइट ना। पार्टीशन फंक्शन को जानना है तो उसके कहीं ना कहीं जो बातें याद रखनी है, एक तो उसका फॉर्मूला याद रखना है आपको, दूसरा इस प्रोबेबिलिटी वाले रिलेशन को याद रखना है, और तीसरा इस प्रोबेबिलिटी रेशो वाले रिलेशन को याद रखना है। ये तीनों फॉर्मूलेज इंपॉर्टेंट है, इसके फीचर्स इंपॉर्टेंट है, राइट गाइज। तो ये था अपने पास आज का सेशन। अब गाइज इसमें से जो अपने पास दो टॉपिक बचे हुए हैं, है ना। इसको भी अपन डिटेलिंग में कवर अप करेंगे, डेफिनेटली कवर अप करेंगे, ठीक है, आने वाली वीडियोस में। That is the relation of partition function with thermodynamic entity and then partition function with various motion, जिसमें अपन ये सारी मोशंस के बारे में डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में अपन ने क्या देखा, आज की क्लास में गाइज ये जो मैंने सवाल करवाए हैं ये अभी कुछ सवाल हैं, इसको दूसरे सेंस में बोलूं तो ऐसे ही बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं, ठीक है ना। ये तो मैंने आपको टाइप्स में दिखा दिया, हर एक बात पे सवाल दिखा दिया ना, ऐसे ही बहुत बहुत बार ऐसे सवाल पूछे गए हैं CSIR NET में, आईआईटी गेट में, है ना। इन सारी बातों को आपको ध्यान में रखना है, फीचर्स बहुत इंपॉर्टेंट है पार्टीशन फंक्शन के, उन सारी बातों को ध्यान में रखना है। अब बची हुई दो बातें, that is partition function with thermodynamic entity और partition function with various kind of motion, इसको भी अपन अगली वीडियो में कवर अप करेंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए हमने जो दो वीडियोस में पढ़ा है आपको वो सारी बातें ध्यान में रखनी है, उनको बार बार पढ़ना है गाइस, ठीक है गाइस। बहुत बहुत शुक्रिया गाइस देखने के लिए, बाय बाय।